तो आगे हैं एक और विलोग लेकर आपके खिद्मत में आज जो हम आए हैं वह आए हैं अपने गाउं के अंधर एक दरगा है हमारे हाँ पर तो उसी दरगा में हम आए हैं और यह दरगा जो है यह बहुत पुराने कब्रुस्तान है और यह काफी पुराने कब्रुस्तान है त में पीछयां लोगों की लेकिन ये पेड़ बलकुल एसे हैं और यह कदम के लक्ली होती होती है बहुत ही मभी लगी होती है तो यह बहुत पुराने पीछे देख रहे हैं ये पर मैंने कलग से के अंदर तो यह इंदर सभीव पेड़ ऐसा हैं जो सारे के सारे क्या और आप तो यह बहूत सारे टूट गए आधि के आज नुकर गए पहले यह था बड़े बतलाते हैं कि सारी जगाओ के अंदर पर क्या अज मत दिखाते हैं करीब से के अज़े इनके कोई देखबाल तो होती है नहीं और इनके खासियतीय है कि एनको पोदा नी होता सबसे बड़ी खासियतीय है इनका कोई आप नया पेड़नी देखेंगे हमारी उम्मर बेरी उमर तकरिबान चो-फिस साल वह लेकिन मैंने इनको ऐसे का ऐसे ही देखा बिल्कुल इन्हीं कब उस्तान के अंदर है कि मजार बना हुआ है और यह मजार भी बहुत पुराना है कि अज़िए अज़िए आप कि अज़िए पीड़ यहां पर सूख रहें कदम के यह सूखे इसलिए है कि यहां पर पानी भर गया यह पीड़ ऐसे पेड़ है जिसको ज्यादा पानी ने चाहिए यह थोड़े से पानी के अंदर यह पेड़ बिल्कुल पनपता है खाले जब बरसात होती है तब ही इन पेड़ों को पानी मिलता है उसी से अपना पूरा कोटा कर लेता है पानी का लेकिन इनकी ज़ड़ में जब मुस्तकिल पानी रहने लगा तो यह बहुत सारे पेड़ गल गए देखिया आपको दिखाता हूँ कितना मोटा यह पेड़ है कितना मोटा यह पेड़ पड़ा है तो दीके बिल्कुल खोग लाया देखिया अंदर से देखिया लगता सुरंग से मालूम हो रही है लेकिन यह गिरा हुआ पेड़ है देखिया काफी लोगों के हमारे गाउं के अक्सर लोगों की रिक्रार बैंटिंग है एक भी लोग जो में बड़े अच्छे मैसूस होते हैं और बड़े एक अजीब से लगते हैं यह पिर देखने के अंदर अभी आपको वीडियो में सही तरीक से नहीं नज़र आ रहे लेकिन जब करीब साब देखेंगे इनको रियल में देखेंगे तो बड़े अजीब मालूम होंगे